Hello everyone, welcome back to my channel S K P. आज का जो हमारा टॉपिक है that is very important one. हम लोग hydrocarbons के बारे में डिस्कस करेंगे, hydrocarbons का नेमिंग कैसे होता है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। Hydrocarbons बेसिकली होते हैं compounds made up of carbon and hydrogen. आपको ये टेंथ स्टैंडर्ड science में आना चालू हो जाएगा, उसके बाद इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में, और आगे जब जब केमिस्ट्री के सब्जेक्ट्स होंगे उसमें ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपको hydrocarbons ज़रूर आएगा। तो आज का जो टॉपिक होगा वो होगा बेसिक nomenclature. जो बेसिक hydrocarbons है हमारे, उनका क्या क्लासिफिकेशन है, उनका nomenclature. nomenclature का मतलब होता है कि नेमिंग का प्रोसेस, क्या रूल्स फॉलो करने होते हैं ताकि हम किसी भी कंपाउंड का नेमिंग कर सके। आज हम लोग वो डिस्कस करेंगे। So let's get started. So hydrocarbon का बेसिकली मतलब होता है compounds that are made up of carbon and hydrogen. तो उसका हम लोग nomenclature करते हैं। बेसिकली जो क्लासिफिकेशन है वो तीन कैटेगरीज में है, उसके अलावा भी होते हैं, लेकिन आज हम लोग ये तीन कैटेगरी का पढ़ेंगे। जो बेसिक hydrocarbons होते हैं वो तीन कैटेगरीज में बांटे गए हैं। एक है अपना अल्केन, दूसरा है अपना अल्कीन और तीसरा है अपना alkyne. This, this and this. इसके अलावा भी होते हैं। हम लोग hydrocarbons में ऐसा कर सकते हैं कि एक हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देते हैं with any other functional group, लेकिन वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर अप करेंगे। पहले हम लोग जो बेसिक है, जो बेस है hydrocarbons का, उसके बारे में स्टडी करते हैं कि जो सिंपल hydrocarbons है उनका नेमिंग हम लोग कैसे करते हैं। नाउ हाइड्रोज कार्बन जो होता है, ये आपने अपने चैप्टर में पढ़ा होगा कि कार्बन है ना तीन तरह के बॉन्ड बना सकता है। एक है अपना सिंगल बॉन्ड, एक है अपना डबल बॉन्ड और एक है अपना ट्रिपल बॉन्ड। ओके, इनमें से अल्केन जो होता है that is made up of single bond. जो अल्कीन होगा उसमें एक डबल बॉन्ड ज़रूर होगा, एक से ज़्यादा भी हो सकता है, वो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। जो अल्काइन है उसके अंदर एक ट्रिपल बॉन्ड ज़रूर होगा। तो हमें ये चीज़ याद रखनी है कि अगर अल्केन है तो सब उसमें सारे के सारे बॉन्ड सिंगल बॉन्ड होंगे, अगर अल्कीन है तो पूरे कंपाउंड में कम से कम एक डबल बॉन्ड ज़रूर होगा, और अगर अल्काइन है तो पूरे कंपाउंड में कम से कम एक ट्रिपल बॉन्ड ज़रूर होगा। अभी नेमिंग याद रखने से पहले हमें कुछ वर्ड रूट्स याद रखने हैं। वर्ड रूट का मतलब क्या है कि हमारा जो कंपाउंड है वो रहेगा और साथ में अल्कीन है, अल्काइन है या अल्कीन है, उसके बारे में हम लोग प्लस करके ऐड करेंगे, नेमिंग में ऐड करेंगे। तो जो हमारे बेसिक टेन वर्ड रूट्स हैं उसमें अगर आपके पास कंपाउंड में एक कार्बन है देन इट इज़ मिथ, अगर दो कार्बन है देन इट इज़ इथ, अगर तीन कार्बन है देन इट इज़ प्रॉप, अगर फोर कार्बन है देन इट इज़ ब्यूट। अगर फाइव कार्बन है देन इट इज़ पेंट। अगर सिक्स कार्बन है देन इट इज़ हेक्स। अगर सेवन कार्बन है देन इट इज़ हेप्ट। अगर एट कार्बन है देन इट इज़ ऑक्ट। अगर नाइन कार्बन है देन इट इज़ नॉन। और अगर टेन कार्बन है देन इट इज़ डेक। इससे ज़्यादा भी होते हैं बट हमें दस से अपना, अपना काम आराम से चल जाएगा। टेंथ इलेवन ट्वेल्थ सब में दस तक के आराम से आपको आ जाएंगे, उससे ज़्यादा का आपको करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। अब इनका नेमिंग कैसे करेंगे? अगर हमारा कोई कंपाउंड अल्केन है तो उसके नेमिंग में होगा word root plus A N E. अगर वो अल्कीन है then word root plus E N E, और अगर वो अल्काइन है तो word root plus Y N E. जैसे कि अगर मुझे इसका निकाल देते हैं फाइव कार्बन का, फाइव कार्बन का अगर मुझे अल्कीन निकालना है तो पहले वर्ड रूट लिखना है और प्लस बाद में ई एन ई लगा देना है, तो नाम होगा पेंटीन। अगर मुझे पाँच कार्बन का अल्केन बनाना है then it is pent, word root लिख देना है और बाद में ए एन ई पेंटेन। अगर मुझे पाँच कार्बन का अल्काइन बनाना है देन इट इज़ पेंट और बाद में वाई एन ई। इस तरीके से हमारा नेमिंग होगा। नाउ अल्केन, अल्काइन और अल्कीन, इनका एक फार्मूला भी है, बेसिक फार्मूला भी है। अल्केन का फार्मूला है C N H two N plus two, alkene का फार्मूला है C N H two N और अल्काइन का है C N H two N minus two. एक एक एग्जाम्पल करके देखते हैं, आपको आइडिया आएगा। अगर मुझे फोर कार्बन का निकालना है तो मेरा अल्केन जो होगा वो उसका फार्मूला होगा सी फोर और एच हो जाएगा टेन। नेमिंग अगर हम लोग करेंगे तो four carbon means word root है ब्यूट, और बिकॉज अल्केन है तो लास्ट में ए एन ई आएगा, सो butane उसका फार्मूला बनेगा ये। अगर मुझे इसी का अल्कीन बनाना है so formula is C two, C N H two N, तो सी फोर और एच एट हो जाएगा। जो नाम होगा उसमें word root plus E N E लगाना है तो ई एन ई। अगर मुझे अल्काइन का देखना है then it is C N H two N minus two, तो सी फोर और एच सिक्स आ जाएगा एंड उसका नाम हो जाएगा बाद में ब्यूट आइन, लास्ट वर्ड रूट साथ में वाई एन ई लगा देना है। तो इस तरीके से आपको ये चीज़ याद रखनी है, फॉर्मूला याद रखना है, वर्ड रूट याद रखना है और साथ में अपना क्या ऐड होगा वर्ड रूट के साथ। अगर अल्केन है तो ए एन ई, अगर अल्कीन है तो ई एन ई और अल्काइन है तो वाई एन ई। अब हमें अगर इसका स्ट्रक्चर बनाना हो तो कैसे करेंगे? स्ट्रक्चर बनाने का भी एक मैं आपको तीनों का एक एक स्ट्रक्चर बना के दिखाता हूँ। जैसे butane, क्योंकि सिर्फ नेमिंग से आपका काम नहीं चलेगा, आपको स्ट्रक्चर भी बनाना पड़ेगा। एक ब्यूटाइन और ब्यूटीन। सबसे पहला काम है, सबसे पहले तो आप अपना फॉर्मूला लिखिए सी फोर एच टेन, यहाँ पे सी फोर एच एट, यहाँ पे सी फोर एच सिक्स। इसमें हमें याद है कि अगर वो एक अल्केन है तो इसमें सिंगल बॉन्ड होगा, इसमें अल्कीन है एक डबल बॉन्ड होगा, और इसमें अल्काइन है तो एक ट्रिपल बॉन्ड कम से कम होगा। ठीक है, अभी हमें हमारे पास फार्मूला है, हम लोग आराम से उसका स्ट्रक्चर बना सकते हैं। सी फोर एच टेन, सबसे पहले तो चार कार्बन बना दीजिए। एच टेन है तो पहले तो दस हाइड्रोजन को अलॉट कर देते हैं। हर एक कार्बन को दो दो मिल गया, ऊपर नीचे एक एक, और बिकॉज अब आठ हैं, दो बचे, एक इधर दे दीजिए, एक इधर दे दीजिए। This is the structure of butane. अगर हमें ब्यूटीन का निकालना है, अगेन पहले तो आप सिंपल चार कार्बन बना दीजिए, एक दो तीन चार, चार हाइड्रोजन आठ है तो एक एक हाइड्रोजन पहले लगा देते हैं। अब हमें देखना क्या रहता है कि कार्बन जो है वो चार बॉन्ड बनाएगा। वन बाय वन हम लोग देखते जाएंगे कि कार्बन के पास चार बॉन्ड हो रहे हैं या नहीं। फर्स्ट कार्बन को अगर देखें तो एक दो तीन, ये सिर्फ तीन ही बॉन्ड बना रहा है। लेट्स मेक इट कि हम लोग इसको एक हाइड्रोजन इधर से निकाल के पहले इधर दे देते हैं, तो एक हाइड्रोजन इधर आ गया। आप इधर हाइड्रोजन ना डाल के सिंपल डबल बॉन्ड इधर भी डाल सकते हैं, मैंने इधर डाल दिया, वो भी चलेगा। अब इस कार्बन को देखिए, एक दो तीन चार, इस कार्बन की चार वैलेंसी सेटिस्फाई हो गई। इस कार्बन की देखें तो एक दो तीन, अब इसकी खाली तीन ही वैलेंसी हुई है। व्हाट विल डू, हम लोग एक और बॉन्ड दे देते हैं, तो यहाँ पे उसके पास एक डबल बॉन्ड आ गया। अब देखते हैं वन टू थ्री फोर, इसकी भी ख़त्म हो गई। अब इस कार्बन की देखें, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पे पाँच आ गया। अगेन कार्बन की बॉन्ड खाली चार बन सकते हैं, तो एक हाइड्रोजन हम लोग यहाँ से हटा देते हैं और उस हाइड्रोजन को हम लोग उसके एडजेसेंट कार्बन पे लगा देते हैं। यह कार्बन आ गया। अब अगर देखें तो एक दो तीन चार, इसकी वैलेंसी भी सेटिस्फाई हो गई, इसके बॉन्ड भी सेटिस्फाई हो गए। इस कार्बन का देखें तो एक दो तीन चार, इसका भी कार्बन सेटिस्फाई हो गया। तो इस तरीके से हमारे चारों कार्बन्स के चार चार बॉन्ड सेटिस्फाई हो गए। तो ये हमारा ब्यूटीन का स्ट्रक्चर हुआ।
अब इसमें एक चीज़ आप और भी कर सकते थे, जब फर्स्ट कार्बन का हमने देखा तभी यहाँ पे तीन बॉन्ड बन रहे थे, तो यहीं पे हम लोग डबल बॉन्ड भी डाल सकते थे। आप डबल बॉन्ड की पोजीशन कहीं पे भी रख सकते हैं। हाँ, नाम चेंज हो जाएगा, जैसे ही डबल बॉन्ड का पोजीशन चेंज होगा तो नाम चेंज हो जाएगा, बट वो हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में कवर करेंगे कि बॉन्ड की पोजीशन के हिसाब से नेमिंग कैसे चेंज होगा। अभी के लिए हमें सिर्फ स्ट्रक्चर बनाना सीखना है कि स्ट्रक्चर बनाते कैसे हैं। उसके लिए हमें एक ही चीज़ याद रखनी है, कार्बन के पास चार बॉन्ड होने चाहिए। अगर चार बॉन्ड से कम पड़ रहा है तो हमें डबल बॉन्ड या फिर अगर हो सके तो ट्रिपल बॉन्ड भी डाल सकते हैं, जो हम नेक्स्ट एग्जाम्पल में देखेंगे। अब करते हैं हम लोग ब्यूटीन का। अब ब्यूटीन के पास again formula is C four H six, तो पहले तो चार कार्बन बना दीजिए सिंगल बॉन्ड के साथ साथ। अब एक एक हाइड्रोजन पहले दे दो, बिकॉज छः ही हैं, हम लोग दो दो दे नहीं पाएंगे, छः छः दे देते हैं। एक हाइड्रोजन इधर दे देते हैं, एक हाइड्रोजन हम लोग इधर रख देते हैं किनारे किनारों पे। वन बाय वन हम लोग कार्बन की बॉन्डिंग देखते हैं। अच्छा, एक चीज़ और याद रखिएगा, जब हमें पता है कि ये एक अल्काइन है, फॉर्मूला देख के पता चलता है कि अल्काइन है, अगर आपको और आपको तो एग्जाम में नेमिंग भी दे रखा होगा, ये ब्यूटाइन है, ब्यूटाइन का स्ट्रक्चर बनाइए, आपको दिया भी होगा, तो लास्ट में वाई एन ई नाम पढ़ के अपने को ये पता चल जाएगा कि ये एक अल्काइन है और अल्काइन में एक ट्रिपल बॉन्ड होता है। तो जब भी आप स्ट्रक्चर बनाओ ये चीज़ को ध्यान रखना कि कम से कम एक कार्बन में एक ट्रिपल बॉन्ड आएगा, एक कार्बन ट्रिपल बॉन्ड ज़रूर बनाएगा। और यहाँ पे ब्यूटीन में भी यही चीज़ रहेगा, लास्ट में अगर ई एन ई तो हमें ये पता होगा कि एक डबल बॉन्ड आना ही है। तो जब हम लोग कार्बन के बॉन्डिंग बनाएं तब एक डबल बॉन्ड उसमें होना चाहिए। अब अगर इसका हम लोग बॉन्डिंग देखें फर्स्ट कार्बन का, तो एक दो तीन, यहाँ पे खाली तीन हुआ। अगेन हम लोग जैसे प्रीवियस में किया वैसे ही करेंगे, एडजेसेंट से एक हाइड्रोजन निकाल लेते हैं और यहाँ पे डाल देते हैं। तो ये कार्बन की चार वैलेंसी सेटिस्फाई हो गई, चार बॉन्डिंग बन गए, तो ये कार्बन का हो गया। इस कार्बन का देखते हैं, एक दो, अब इसके पास खाली दो है, हम लोग दो और दे देते हैं तो उसके पास चार हो जाएंगे। तो एक दो तीन चार, अब इस कार्बन की हो गई। अब इस कार्बन को देखें, एक दो तीन चार पाँच, अगेन इसके पास पाँच हो गया। क्या करेंगे, एक एक हाइड्रोजन को फिर से निकाल लेते हैं और उसके एडजेसेंट कार्बन को दे देते हैं। अब कार्बन की वैलेंसी सेटिस्फाई करती है कि नहीं देखते हैं, एक दो तीन चार, ये कार्बन का भी हो गया। इस कार्बन का देखो, एक दो तीन चार, इस कार्बन का भी हो गया। कार्बन के चार बॉन्ड बन गए और हमारे पास एक ट्रिपल बॉन्ड भी आ गया, जिससे ये कंफर्म हो जाता है कि ये एक अल्काइन है और हमारा जो कंपाउंड है वो ब्यूटाइन है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, बेसिक बेसिक छोटे छोटे जो रूल्स हैं वो याद रखने हैं। पहले उसका स्ट्रक्चर बना, पहले अगर आपको नेमिंग करना है तो नेम से स्ट्रक्चर अगर बनाना है तो पहले उसका मॉलिक्यूलर फार्मूला लिखिए। मॉलिक्यूलर फार्मूला लिखने के बाद ये देख लीजिए कि आपके पास कितने कार्बन हैं। पहले तो कार्बन्स बना दीजिए, कार्बन्स के बाद हाइड्रोजन को प्लेस कर दो, और उसके बाद अगर वो अल्कीन है तो इतना याद रखिए, जब भी अपन कार्बन के बॉन्ड्स देख रहे होते हैं तो उसमें एक डबल बॉन्ड ज़रूर होना चाहिए, और जब हम अल्काइन का देख रहे होते हैं तब उसमें एक ट्रिपल बॉन्ड ज़रूर होना चाहिए। उस तरीके से हमें कार्बन के चार चार बॉन्ड्स को बनाना है। आपको हमेशा यही याद रखना है कि कार्बन के चार बॉन्ड बनने चाहिए। उसके लिए आप हाइड्रोजन की प्लेस को मनूवर कर सकते हैं, हाइड्रोजन की प्लेस को आप चेंज कर सकते हैं। तो ये हमारा बेसिक एक वीडियो था रिगार्डिंग सिंपल hydrocarbons के, सिंपल hydrocarbons में नेमिंग कैसे होगा, स्ट्रक्चर कैसे बनेगा। जो हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से फंक्शनल ग्रुप लगने से पूरा का पूरा नेमिंग अलग से चेंज कैसे होगा, क्या उसके रूल्स होंगे और कैसे स्ट्रक्चर्स बनेंगे। Till then, thank you.